Hello everyone, आज मैं आप सभी के साथ में कॉर्न से बने हुए अपम की रेस्पी शेयर कर रही हूँ इसे हमने रॉ कॉर्न से बनाया है, आप चाहें तो इसे स्वीट कॉर्न से भी बना सकती है ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और बहुत ही इसी तरीके से बन जाते हैं चलिए देखते हैं कैसे बनाना है इसे इससे पहले अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर लें चैनल को सब्सक्राइब करके पास में बेल आइकन है उसे भी ढबा लें चलिए देखते हैं कैसे बनाना है यहां मैंने 2 कच्चे भुटे ले लिए हैं यह जो white color के दाने वाले भुटे होते हैं बिल्कुल कच्चा दाना जिसका होता है यह वही वाले भुटे हैं और इस तरीके से इसके दाने निकालेंगे पहले हमें इसकी 2 line के दाने निकाल लेने हैं ये देखे मैं जिस तरीके से आपको दिखा रही हूँ, मैंने इसके पहले दो लाइन के दाने निकाल दिये, इसके बाद आप इस तरीके से इसके दाने निकाल लेंगे, जिससे कि ये बहुत ही इजी तरीके से सभी दाने निकल जाएंगे, पिल्कुल भी प्रॉबलम नहीं हो इसलिए मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ कि आप इस तरीकेस के दाने निकाल सकते हैं यह दाने हमने काल लीए ये करीब 1.5 कप के करीब दाने हैं अ अब हमने एक मिक्सीका जार ले लिया इसमें इन दानों को हमें टान्सफर कर लेना है अगर आप कॉंटिटी को बढ़ चलाते हुए दर्दरा पीस लेना है बीच में जरूरत पड़ेगी तो इसमें वन टेबल इस्पून पानी डालने मैंने इसमें वन टेबल इस्पून ही पानी एड़ किया है और इसके बाद इस तरीके से हमने पीस लिया यह दीखी मैं आपको टेक्चर दिखा रही हूँ बिल अब हमें जार को धुल करके वन टेबल स्पून पानी एड़ कर देंगे और इसे एक बार अच्छी तरह से मिला लेंगे इसकी ठीकनेस अच्छे से चेक करेंगे बहुत ज्यादा पतला नहीं करना है पर हां बहुत ज्यादा गाड़ा भी नहीं रखेंगे अब इसमें हाफ ती स्पून भुना हुआ जीरे का पाउडर डालेंगे अब इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे मैं इसमें हाफ टी स्पून एड़ कर रही हूं आप अपनी कॉंटिटी के इसाब से आप जितना भी मिक्सर ले रहे हैं उसकी इसाब से नमक डालें वन फोर टी स्पून टर्मरिक पाउडर डालेंगे और वन फोर टी स्पून ही मैं इसमें जिंजर गालिक का पेस्ट डाल ले हूं इसे टेस्ट बहुत अच्छा आता है अब यह वन फोर्थ कप के करीब हैं यह मेरे पास इस्प्रिंग अनियन पड़े हुए हैं मैं यह डाल रही हू आपके पास में अगर कैप्सिकम या करट है तो आप उसे बारिक बारिक चौप करके डाल दीजिए इसके साथ ही यह मैंने थोड़े से धर्या के पत्ते ले लिये हैं इने भी हमने बारिक बारिक काट करके और इसे एड़ कर देंगे अब इन सभी को हमें एक बार अच्छी तरह से मिला लेना है, पहले इसे मिला लेंगे इसके बाद साप पानी एट गरें, पहले हैं बहुँ ज़्यादा पतला नहीं करेंगे, यह बहुत ज़्यादा पतला हो जाएगा तो पकाने में आपको प्रॉब्लम हो सकती है, अब मैं इसे में गयेउ मैं फोटफोल capaci का पानी चाई को हमें ऑईल से ग्रीज कर लेकर लेंगे इसके बाद यह जो हमने लिया है इसे अच्छे से एक बार पहले मिला लेंगे अब इसमे वन टेबल इसपून मिक्शर लेना है और एक एक साचे में इस तरीके से भरते चले जाना है बहुत ज़्यादा उपर तक नहीं भरेंगे बस जितना साचे का साइज है उतना ही डालें उससे ज्यादा नहीं जिस तरीके से मैं आपको दिखा रही हूँ बिल्कुल इसी तरीके से करें और यह देखिए इसके बाद आप इसे ढग देंगे और इसको दो से तीन मिन पकाते हैं इसलिए नहीं बहुत ज़्यादा दे तक ना पकाएं बीच में चेक जरूर कर लें और यह देखिए जिस तरीके से मैं आपको दिखा रही हूँ मैं इसे बहुत ही कम तेल में बनाया है और यह नास्ता हमारा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तयार होता है फ बनकर तयार हुआ है आपने देखा हमने से बहुत ही आसानी से और बहुत ही कम तेल में बना कर तयार किया है आप सभी कोई रेस्पी कैसी लगी है प्लीज मुझे कमेंट में जरूर बताएं वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें थैंक् ट्हिंग मैं ि यह दूज सब्सक्राइब करोह।